नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel YK online education में। उम्मीद है आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम पढ़ाई के साथ साथ आपकी भर्तियों से संबंधित अपडेट्स भी आपको देते रहते हैं। तो चलिए आज इन्हीं अपडेट्स को लेकर के आपके जो अपडेट सेक्शन है उसके तहत हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण अपडेट्स को लेकर के। तो यहाँ पे कई लोग मुझसे प्रश्न पूछ रहे थे कि कब तक फॉर्म निकलेंगे, जो लोग लेक्चरर LT की तैयारी कर रहे थे या अन्य समूह गौ के अंतर्गत जो वैकेंसीज आती हैं वो कब तक आएंगी, आप लोग पूछ रहे थे। तो उसी को लेकर के आज ये अपडेट आया है। तो चलिए बने रहिए आप लोग, वीडियो पूरा देखिए और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, उत्तराखंड में अब भर्तियों की रफ्तार बढ़ने जा रही है। राज्य सरकार ने सभी प्रमुख सचिव और सचिवों से अपनी आ, अपने अधीन विभागों से रिक्त पदों के लिए प्रस्ताव मांगे हैं। लोक सेवा आयोग का पर, के परिधि के बाहर पदों पर विभाग ने खुद ही भर्ती एजेंसियों को प्रस्ताव भेजने के निर्देश दिए हैं। चलिए, ये तो है आपकी जो शासन प्रशासन में क्या-क्या बातें भर्तियों को लेकर के चल रही हैं उस पर, लेकिन हम सीधे फोकस करते हैं कि कौन से विभाग में कहाँ-कहाँ रिक्तियां हैं। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर जो कार्मिक जो सचिव हैं उन्होंने कुछ यहाँ पे अपना एक बयान जारी किया है। भर्तियों को लेकर सरकार का इरादा बिल्कुल साफ है। इसमें तेज़ी लाने के को दिव्यांगजनों के पदों का चिन्हीकरण समय रहते पूरा किया गया, तब सभी विभागों से तत्काल भर्तियों के प्रस्ताव मांगे गए हैं, जिससे भर्ती भर्ती प्रक्रिया में तेज़ी लाई जा सके। तो ये आप देख पा रहे होंगे। और रिक्त पदों का ब्यौरे की अगर हम बात करें तो देखिए, शिक्षा विभाग में जो है पाँच हज़ार सात सौ दस पद आपके अभी तक जो है रिक्त हैं और इन पर भी जो है भर्तियां होनी हैं। इसके अतिरिक्त शिक्षा मतलब शिक्षा और चिकित्सा शिक्षा में पाँच हज़ार सात सात सौ दस हैं। चिकित्सा शिक्षा में अकेले तीन हज़ार नौ सौ पैंतालीस पद हैं। गृह विभाग में हैं आपके दो हज़ार चार सौ इकसठ पद। वन विभाग के तहत आपके जो हैं दो हज़ार चार सौ अट्ठाईस हैं। ऊर्जा विभाग में बाईस सौ पद हैं और सिंचाई विभाग में एक हज़ार चार सौ बारह पद हैं। कौशल विकास विभाग में बारह सौ तीन पद हैं। तो ये आप देख पा रहे होंगे, इन इन विभागों से जो है सूचनाएं मांगी गई हैं और अधियाचन मांगे गए हैं। शीघ्र ही इन पर आपको हो सकता है जल्द ही इसी साल आपको भर्तियां या रिक्तियां मांगी जा सकती हैं। तो आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें, आपकी भर्तियां होंगी और आप लोग बिल्कुल तैयारी जारी रखिए। वैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि जब फॉर्म निकलेंगे तब आप तैयारी करेंगे, ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि आप अपनी तैयारी एकदम परफेक्ट रखिए। फॉर्म जब भी निकलेंगे आपकी तैयारी अच्छी होनी चाहिए, ठीक। तो ये है हमारा अपडेट।
इस पर आपकी क्या राय है, आप मुझे कमेंट करके लिख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं दूसरे अपडेट की ओर। बेसिक शिक्षकों के तेईस सौ पचास पदों पर होगी भर्ती। तो देखिए, बेसिक शिक्षा के अंतर्गत अगर हम बात करें तो अभी जो पुरानी भर्ती है वही कोर्ट में लटकी हुई है। आप यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे कि जो भर्ती का विवाद है पिछला, वो अभी सुलझ नहीं पाया है। डीजी शिक्षा बंशीधर तिवारी ने कहा है कि वर्तमान में जो जारी छब्बीस सौ पदों की भर्ती प्रक्रिया में करीब अट्ठारह सौ पदों पर चयन हो चुका है। इस बीच एन आई ओ एस, डी एल एड और बी एड प्रशिक्षितों के सुप्रीम कोर्ट में जारी केस के कारण बाकी भर्तियों को रोकना पड़ा है। यदि आपको ज्ञात हो तो मैंने पहले भी अपने चैनल पर इसका अपडेट दिया था। जो लड़ाई है वो एन आई ओ एस और बी एड वालों की है, क्योंकि जो बेसिक शिक्षा है उसमें डी एल एड कंपलसरी है और जो अट्ठारह सौ पद हैं उन पर डी एल एड कैंडिडेट्स को चुना जा चुका है, उनकी भर्ती हो चुकी है और जो बाकी पद बच चुके हैं उसमें तो उन पे जो है अभी सुप्रीम कोर्ट में ये मामला चल रहा है, क्योंकि वहाँ पे जो है प्रीफर बीएड वालों को करें या एन आई ओ एस से डी एल एड वालों को करें, इस पर संशय बना हुआ था। तो इन दोनों के दोनों पक्षों में विवाद है। तो अब जब तक कोर्ट से निर्णय नहीं आता है तब तक इस पर कहा नहीं जा सकता कि ये कब तक होगा। तो देखिए, कह रहे हैं कि इस पर जल्द ही सुनवाई सरकार भी अर्जेंसी लगाने जा रही है, यानी कि जो विवाद कोर्ट में चल रहा था उस पर अर्जेंसी लगाई जा सकती है और जल्द ही ये मामला सुलझा हुआ आपको नज़र आ सकता है। और उसके बाद अगली जो प्रक्रिया है उसमें आपको बेसिक शिक्षा के जो पद हैं वो आपको देखने को मिल सकते हैं। तो जिलेवार जो पद खाली हैं वो इस तरह से हैं, आप लोग देख सकते हैं, ठीक। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि चार साल का उन्होंने अपना रोड मैप <laughs> बताया है कि इस पे क्या इनका भर्तियों के संबंध में तो कह रहे हैं कि आगामी चार सालों में पंद्रह हज़ार पदों पर भर्तियां करने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें LT प्रवक्ता, गेस्ट टीचर के साथ मिनिस्ट्रियल कर्मचारी के पद शामिल हैं। छः मई को सचिवालय में शिक्षा विभाग की समीक्षा बैठक के दौरान अधिकारियों ने सीएम पुष्कर सिंह धामी धामी के सामने अपना चार साल का प्लान रखा है। इसके तहत इस, इसके अनुसार वर्ष दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक बेसिक स्तर पर आठ हज़ार दो सौ तैंतालीस और माध्यमिक स्तर पर छः हज़ार आठ सौ बयासी नई भर्तियां की जाएंगी। अब देखना ये होगा कि ये खबर अखबार तक ही सीमित रहती है या इस पर कार्य भी होता है। तो ये था हमारा अपडेट आज का। उम्मीद है जो बातें यहाँ पर आपको देखने को मिली हैं वो ज़रूर सच हों और ये भर्तियाँ ज़रूर निकलें, बेरोज़गारों को रोज़गार मिल जाए, जो लोग तैयारी कर रहे हैं उन्हें उनका मेहनत का फल मिल जाए, तो हम यही उम्मीद करते हैं। चलिए देखते हैं क्या होता है। आप लोगों की इस इस खबर को लेकर, इस वीडियो को लेकर क्या राय है मुझे कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना और अपनों का ध्यान रखें। नमस्कार।